आप सभी का स्वागत है हमारे channel Engineer's Coach में। आज इस वीडियो में आप सीखने वाले हो कि कम से कम जगह में सीढ़ी को कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो में आप सीखोगे कि मात्र छः फीट बाई छः फीट में आप एक अच्छी सीढ़ी कैसे बना सकते हो और ये सारी चीज़ें हम आपको सिखाने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में। ये सारी चीज़ें आप एक बार पूरा समझ लोगे, एक बार ये पूरी वीडियो देख लोगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो आओ स्टार्ट करते हैं, सीखते हैं कि कम से कम जगह में स्टेयर को कैसे बना सकते हैं। ये चीज़ सीखने से पहले हम इसमें ये जानेंगे कुछ बेसिक टर्म्स के बारे में। जैसे इस सीढ़ी में बहुत सारे पार्ट्स हैं, इस पार्ट्स को कहते क्या हैं, फिर हम सीखेंगे कि कैसे सीढ़ी को डिज़ाइन करना है कम जगह में। ये यहाँ पे दो ड्राइंग है, एक ये है प्लान, यानी हम सीढ़ी को अगर ऊपर से देखते हैं तो सीढ़ी कैसी दिखेगी। अब ये जो इसको हम कहते हैं सेक्शन, इसको अगर सीढ़ी को हम यहाँ से साइड से देखते हैं तो ये सीढ़ी ऐसे दिखेगी। तो इस पर हम समझाने वाले हैं किस पार्ट को क्या कहते हैं। ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये कहलाता है हमारा राइज़, इसको कहते हैं राइज़। ये वाला जो पार्ट है जिस पे पैर रखते हैं उसको कहते हैं ट्रेड। तो यहाँ पे जो हम सीढ़ी बनाने वाले हैं उसमें हम राइज़ की हाइट कितनी देंगे, इसकी हाइट कितनी देने वाले हैं हम यहाँ पे इसको देंगे आठ इंच की। अब यहाँ पे जो ट्रेड है, ट्रेड का जो हम इसमें डायमेंशन लेंगे, जो इसकी लेंथ देंगे, ट्रेड ये देंगे नौ इंच का। अब आप देखते हैं इसमें नंबर ऑफ़ राइज पहले निकालते हैं कि ये काउंटिंग में वन टू थ्री करके कितने नंबर ऑफ़ हमारा राइज़र आ जाएगा। तो राइज़ का फॉर्मूला क्या होता है, जो भी हमारी फ्लोर की हाइट होगी, जैसे यहाँ से मान लो ये फ्लोर है, ये स्लैब है, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो भी हाइट होगी, जैसे मान लेते हैं नॉर्मली जो स्लैब की हाइट होती है वो ग्यारह फीट होती है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह फीट, उसको भाग कर देंगे किससे, राइज से, यानी आठ इंच से इसको भाग कर देंगे। तो ग्यारह फीट को आठ से भाग करेंगे, लेकिन यहाँ पे ग्यारह फीट में है और नीचे ये जो राइज हमने लिखा हुआ है उसकी जो हाइट है वो आठ इंच है। तो नंबर ऑफ़ राइज़र फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, इस ग्यारह को पहले इंच में बदल लेंगे। तो यहाँ पे ग्यारह गुणे बारह कर देंगे। बारह इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारा एक फीट में बारह इंच होता है, तो ग्यारह गुणे बारह कर देंगे, हमारा एक सौ बत्तीस इंच, एक सौ बत्तीस इंच भाग करेंगे आठ इंच से। तो यहाँ पे लिख दे रहे हैं clear number of rise, number of rise हम यहाँ पे निकाल रहे हैं, तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटीन पॉइंट फाइव आ रहा है, हम मान के चलेंगे, इसको कर देंगे सत्रह। नंबर ऑफ़ राइज़र यानी जो ये पार्ट है वन टू थ्री, ये कितना आएगा, टोटल सत्रह आ जाएगा। अब बात करते हैं ट्रेड, जिस पे पैर रखते हैं उसको ट्रेड कहते हैं। नंबर ऑफ़ ट्रेड निकालने का क्या formula, number of ट्रेड। इसका फॉर्मूला होता है जो भी हमारा राइज आया है माइनस वन, यानी सत्रह minus one is equal to सोलह। अब ये जो आएगा एक दो तीन, ये वाला हिस्सा ये सोलह आ जाएगा। तो यहाँ पे जो हम सीढ़ी डिज़ाइन कर रहे हैं इसमें हम प्लान कर रहे हैं कि जो हमारी स्लैब की हाइट है वो ग्यारह फीट है। यहाँ पे जो हम राइज़ की हाइट दे रहे हैं आठ इंच देंगे, जो ट्रेड दे रहे हैं वो नौ इंच दे रहे हैं। अब देखते हैं कि जो सीढ़ी बनेगी वो कितने बाई कितने में हमारी रेडी हो जाएगी अगर ग्यारह फीट का हमारा ये स्लैब की हाइट है। अब यहाँ पे जो हम आपको चीज़ समझाने वाले हैं वो इस ड्राइंग से समझाएंगे, क्योंकि अभी इसका अगर हम इस टाइप का सेक्शन बना देते तो वो आपके समझ में नहीं आता, लेकिन ये चीज़ आपके समझ में आ जाएगी। अब ये वाला जो पार्ट है ये फ्लोर है हमारी, जो सीढ़ी स्टार्ट होगी वो यहाँ से होगी। तो इस राइज़ की अगर बात करें, जो ये वाला पार्ट है, अगर इसको हम ऊपर से देखें तो ये ऐसे लाइन दिखेगी, ये ऐसे ये वाली लाइन दिखेगी, तो ये राइज़ है। तो हम इसको काउंट करते हैं, हमें चाहिए सत्रह नंबर ऑफ़ राइज़ चाहिए, तो यानी एक सीढ़ी हमारी यहाँ से स्टार्ट हो जा रही है, यहाँ से यहाँ ये पहला स्टेप होगा, ये दूसरा स्टेप होगा। तो जो हमारा राइज़ है यहाँ से हम स्टार्ट करें तो हमें सत्रह राइज़ चाहिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। यहाँ यहाँ पे हमें सत्रह राइज़र मिल जा रहा है और नंबर ऑफ़ ट्रेड कितना आ रहा है सोलह, जिस पे पैर रखते हैं ये वाला पार्ट एक दो तीन ऐसे करके, तो ये हमारा हो जा रहा है एक, यहाँ पे सोलह चाहिए, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। तो ये हमारी जो सीढ़ी है वो बन चुकी है। अब देखते हैं, हमने निकाल लिया कि नंबर ऑफ़ राइज़ कितना चाहिए, नंबर ऑफ़ ट्रेड यानी कितना इसमें हमें स्टेप चाहिए, वो सोलह स्टेप चाहिए, राइज़र कितना सत्रह चाहिए था ये वाला पार्ट। ये हमने सीढ़ी को डिज़ाइन कर लिया। अब देखते हैं ये डायमेंशन, ये सीढ़ी कितने बाई कितने की बन रही है। जो हम सीढ़ी की इसमें चौड़ाई रखेंगे वो कम से कम तीन फीट रखेंगे, उससे कम नहीं रखेंगे। तो ये जो सीढ़ी की जो चौड़ाई है ये तीन फीट की हो गई है। अब यहाँ पे देखते हैं जो हमारा एक ये ट्रेड है, जो ये वाला पार्ट था ट्रेड, ये हम कितना का दिए थे, ट्रेड नौ इंच का था। यहाँ पे नौ इंच लिखें तो हमारा यहाँ पे कितना स्टेप बन रहा है, यहाँ पे हमारा कितना स्टेप बन रहा है, एक दो तीन चार पाँच, तो नौ गुणे पाँच यानी यहाँ से यहाँ तक की जो डायमेंशन होगी वो कितनी हो जा रही है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का हम कर देंगे, ये एक का एक स्टेप का नौ इंच है तो पाँच स्टेप का कितना इसमें हो गया, एक दो तीन चार पाँच स्टेप यहाँ से यहाँ तक हो रहा है ना, तो नौ गुणे पाँच करेंगे तो ये हमारा पैंतालीस इंच हो रहा है। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का ये पैंतालीस इंच ये हो गया। ये भी जो हम इसकी जो विड्थ देंगे वो भी हम तीन फीट की देंगे। तीन फीट को हम कितना लिख सकते हैं, छत्तीस इंच, क्योंकि एक फीट में हमारा होता है बारह इंच। तो ये तीन फीट है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस जो है तीन फीट है, तो हम छत्तीस इंच लिख दिए। अब इन दोनों को जोड़ो, कितना हो गया, ये हमारा हो गया, ये टोटल जो यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ हो गई, इसको हम यहाँ बना देते हैं ऐसे टोटल, ये हमारा हो जा रहा है एट्टी वन इंचेस।
एटी वन को बारह से हम भाग कर देंगे फिट में बदलने के लिए, तो ये हमारा आ जाएगा six point seven five feet. Six point seven five feet ये हो गया यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है। अब ये जो हम बताया था, ये एक जो ये जो सीढ़ी की विड्थ है वो तीन फीट है, तो यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक का हमारा जो हो जाएगा ये तीन फीट हो गया, ये तीन फीट हो गया, तो यानी ये जो टोटल है ये छः फीट हो गया है। तो यानी जो हमें हमारी यहाँ पे सीढ़ी जो बन रही है वो छः feet by six point seven five feet बन रही है। यहाँ पे जो ये स्पेस है छः फीट वाली, इसको हम साढ़े छः फीट कर सकते हैं या छः फीट चार इंच कर सकते हैं। इसलिए ये कर सकते हैं क्योंकि इसके बीच में अगर हम गैप देते हैं तो हम उसमें रेलिंग ईजिली लगा सकते हैं और ये जो तीन फीट की स्पेस हमें मिलेगी वो क्लियर स्पेस मिल जाएगी। फिर छः फीट तीन इंच चार इंच करके हम इसको रख सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं, हम ये सिक्स पॉइंट फाइव फीट इसको कर देते हैं। Six point five feet into six point seven five feet में हम एक अच्छी सीढ़ी इसमें बना सकते हैं। अब आप इसमें ये कहोगे कि ये वाला जो पार्ट है ये भी तो स्टेयर में आ रहा है, स्टेयर में आ रहा है, लेकिन हम सीढ़ी कहीं भी बनाते हैं तो सीढ़ी के फ्रंट में ये हम इतनी स्पेस लेके चलते हैं। किसी को भी इस पे चढ़ना हुआ सीढ़ी पे या फिर कोई सामान ले जाना हुआ तो हमें इतना स्पेस चाहिए होता है सीढ़ी के सामने कि हम उस सीढ़ी को यूज़ कर सकें। तो ये सीढ़ी जो है वो मैक्सिमम जो भी आप प्लान करोगे उस पर ये फिट बैठेगी। और ये सीढ़ी सबसे बढ़िया होगी अगर आप इस सीढ़ी को अगर कहीं बाहर में प्लान कर रहे हो तो ये सीढ़ी बहुत ही कम स्पेस कवर करेगी। तो यहाँ इस सीढ़ी पे यहाँ से अप होगा, ठीक है। ये 16 के बाद ये 17 जो हम यहाँ पे मान लो यहाँ से दिखा देते हैं, ये 16 नंबर है, ये 16 नंबर का ये हो गया। ये 17 पे हम यहाँ से इसके बाद जो 17 आएगा उस पर हम इस स्लैब पे चले जाएंगे। तो इस वीडियो में हमने आपको सारी चीज़ें सिखा दी हैं, वो भी स्टेप बाय स्टेप, वो भी बहुत ही सिंपल से लैंग्वेज में। कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में लिखो, उसका रिप्लाई हम आपको तुरंत देंगे। आपको ये स्टेयर का डिज़ाइन चाहिए हो, सेक्शन चाहिए हो, एलिवेशन चाहिए हो, आप कमेंट करो, वो चीज़ हम आपको प्रोवाइड करेंगे। और भी किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगी तो भी आप कमेंट में लिख के बताओ, उस टॉपिक पे आपको वीडियो भी मिल जाएगी। और ये वीडियो से आपने अगर कुछ सीखा हो तो लाइक ज़रूर करना, एक कमेंट करके बताना ये वीडियो कितनी हेल्पफुल है, ताकि और भी ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहें। तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.